नमस्कार, आप देख रहे हैं Desh Rojana और मैं किरण शर्मा। अगर कोई इंसान पूरी लगन के साथ मेहनत करे तो उसे सफलता हासिल करने से कोई नहीं रोक सकता। यहाँ तक कि विपरीत आर्थिक तंगी भी प्रतिभा के सामने बाधा नहीं बन सकती। कुछ ऐसे ही विचारों को लेकर आगे बढ़ रहे हैं मुख्यमंत्री nayab singh saini के मीडिया सलाहकार और भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता राजीव जेटली। जेटली ने ये शब्द सेक्टर 21 की ग्रीन बेल्ट पर पढ़ने वाले जरूरतमंद बच्चों को स्टेशनरी वितरित करते हुए कहे। इस मौके पर मुख्यमंत्री के मीडिया सलाहकार राजीव जेटली ने जरूरतमंद बच्चों को कॉपियां, पेन, पेंसिल और शिक्षा पाने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली अन्य स्टेशनरी वितरित की। इसके अलावा इन सभी बच्चों को मिठाइयां भी बांटी। इस दौरान राजीव जेटली जी ने यहाँ पढ़ने वाले बच्चों से शिक्षा से संबंधित कुछ प्रश्न पूछे। बच्चों ने भी सभी सवालों के सटीक जवाब देने के साथ-साथ अपनी अलग-अलग तरह की प्रतिभाओं का प्रदर्शन किया। इस मौके पर सेक्टर 21 की ग्रीन बेल्ट पर जरूरतमंद बच्चों का निःशुल्क स्कूल चलाने वाले समाज सेवियों ने राजीव जेटली जी को बताया कि आसपास की झुग्गी बस्तियों में रहने वाले और सेक्टर के मकानों में घरेलू सहायकों का काम करने वाली महिलाओं के बच्चों को यहां पर बुलाकर उनके मन में शिक्षा के प्रति जागरूकता जगाने का काम किया जाता है। जब बच्चों में शिक्षा के प्रति लगाव उत्पन्न हो जाता है तो उनका दाखिला सरकारी स्कूल में करवा दिया जाता है। अब तक इसी तरह सैकड़ों बच्चों का दाखिला सरकारी स्कूलों में करवाया जा चुका है। इस मौके पर राजीव जेटली ने समाज सेवियों को आश्वासन दिया कि वे इन बच्चों की हर संभव मदद के लिए हमेशा तैयार रहेंगे और समय-समय पर उन्हें शिक्षण सामग्री उपलब्ध करवाते रहेंगे। तो यह थी समाज के लिए की गई एक राजीव जेटली जी की पहल। इसी तरह की खबरों के लिए जुड़े रहिए और देखते रहिए Desh Rojana. नमस्कार।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।